हेलो क्लास एलेवेंथ, आपको याद ही है हम लोग L Albert Einstein at school chapter कर रहे हैं और अब तक हमने देख लिया था कि अल्बर्ट school नहीं जाते तो वो बहाना करना चाह रहे हैं, school नहीं जाने का बहाना ये कि मुझे नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है और इसलिए कोई बोलने से तो तैयार नहीं होगा कोई भी school ना, उनको तो डॉक्टर का सर्टिफिकेट चाहिए होगा कि हाँ इस बच्चे को school आने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसे नर्वस ब्रेकडाउन हो गया। अपने दोस्त यूरी की मदद मांगते हैं आइंस्टाइन की वो किसी तरह से एक डॉक्टर ढूंढ दे जो उसे नर्वस ब्रेकडाउन उसको हो गया है इसका सर्टिफिकेट दे दे। अब आगे देखिए, यूरी एक उनके लिए दोस्त भी ढूंढ लेता है, डॉक्टर ढूंढ लेता है अपने दोस्त के लिए, अल्बर्ट के लिए। उसके बाद क्या होता है, यू हैव अल्बर्ट अल्बर्ट बहुत खुश हो जाते हैं कि उनके दोस्त ने uh, उनके लिए एक डॉक्टर ढूंढ दिया है। उसके बाद देखिए, I have an appointment for you for tomorrow evening, Yuri said, here is the address. और तब यूरी ने उसके बताया, उस, उनको बताया कि उन्होंने डॉक्टर का अपॉइंटमेंट ले लिया है, कल का ही, कल शाम का ही अपॉइंटमेंट उसको मिल गया है और ये रहा डॉक्टर का address. He handed Albert a piece of paper और फिर उसने एड्रेस लिखा हुआ जो कागज़ का टुकड़ा था आइंस्टाइन को दे दिया। डॉक्टर अर्नेस्ट वेल, डॉक्टर साहब का नाम था doctor Ernest Well, is the specialist in nervous troubles. ये डॉक्टर साहब स्पेशलिस्ट हैं नर्वस ट्रबल्स के। आस्क अल्बर्ट, अल्बर्ट ने पूछा कि क्या ये डॉक्टर साहब जो हैं वो नर्वस ट्रबल्स के डॉक्टर हैं, स्पेशलिस्ट हैं। Not exactly, Yuri admitted. तो इनका कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है कि वो नर्व्स वाले डॉक्टर हैं। As a matter of fact he is only qualified as a doctor last week. असल में क्या है ना कि ये बस पिछले ही सप्ताह ये एक डॉक्टर एग्ज़ाम, डॉक्टर की जो एग्ज़ाम होती है उसको क्वालिफाई किया इन्होंने। You may even be his first patient, शायद तुम उनके पहले मरीज भी हो जिसका वो इलाज करेंगे। You know him as a student then? तो अल्बर्ट ने उनसे पूछा कि अच्छा इसका मतलब कि तुम जब वो स्टूडेंट रहे होंगे मेडिकल के तब से तुम उनको जानते हो। I have known Ernest for years, Yuri hesitated for a moment, he is not a fool, he warned Albert. तो उसने अर्नेस्ट ने, I have known Ernest for years, Yuri hesitated. Yuri, Yuri ने उनको बताया था कि अर्नेस्ट को वो काफ़ी दिनों से जानते हैं और इनको मतलब अल्बर्ट को उन्होंने बताया कि देखो ऐसा है कि मैं तुम्हें चेतावनी दे दे रहा हूँ कि तुम डॉक्टर साहब को बेवकूफ़ मत समझना। What do you mean? तो अल्बर्ट ने उनसे पूछा कि क्या मतलब है तुम्हारा। Don't try to pull the wool over his eyes, that's all. ऐसा है ना कि झूठ का पर्दा लगाने की कोशिश नहीं करना उनकी आंखों के सामने।
Be frank with him doctor साहब के सामने फ्रैंकली बात करना कि तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है। But don't pretend you have got what you haven't तुम ये मत दिखाने की कोशिश करना कि जो तुम नहीं हो, वो हो, है ना? यानी तुमको नर्वस ब्रेकडाउन नहीं है, फिर भी तुम डॉक्टर साहब को दिखाओगे कि मुझे नर्वस ब्रेकडाउन हो, ये तुम वहाँ करने की कोशिश मत करना। Not that you had deceived anyone Yuri added you are the world's worst liar इसलिए नहीं कि तुम उनको बेवकूफ़ बना लोगे, बल्कि सच्ची तो सच्चाई तो यह है कि तुम दुनिया के सबसे बेकार झूठ बोलने वाले हो, यानी तुम्हें झूठ बोलना नहीं आता है। है ना? बहुत सारे लोगों को हम कहते हैं ना कि तुम झूठ नहीं बोलना, तुमको झूठ बोलना नहीं आता है, झूठ बोलोगे तो तुरंत पकड़े जाओगे। तो दो, यूरी जो अल्बर्ट का दोस्त है, वो यही बात उनको समझाने की कोशिश कर रहा है कि तुम ना झूठ बोलने की कोशिश नहीं करना, क्योंकि दुनिया के सबसे ख़राब झूठे तुम हो, यानी कि तुम झूठ बोलोगे, लोग बड़ी आसानी से पकड़ लेंगे तुमको। Yuri added, You are the world's worst liar. Uh, Albert spent the next day wondering what to tell the doctor. अगले दिन अल्बर्ट सारे टाइम यही सोचते रहे कि वो डॉक्टर को क्या बोलेंगे। When the time arrived uh, for his appointment, he had worried over it so much that he really was quite nervous. और जब उनसे मिलने का वक्त करीब आया तो वो इतना ज़्यादा चिंता कर रहे थे, यानी अल्बर्ट इतना ज़्यादा चिंता कर रहे थे कि सचमुच वो डॉक्टर साहब के सामने जाने में बहुत नर्वस महसूस कर रहे थे। I don't really know how to describe my trouble doctor Well he he began. अपनी बात शुरू करते हुए अल्बर्ट ने कहा कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं अपनी प्रॉब्लम को डॉक्टर साहब आपको कैसे समझाऊं। Don't try said the young doctor with a friendly smile. एकदम दोस्ताना मुस्कुराहट के साथ ही नौजवान डॉक्टर ने कहा कि नहीं नहीं, तुम कोई कोशिश मत करो। Yuri has already given me history of the case. Yuri ने तुम्हारे के जो तकलीफ़ है उसका पूरा इतिहास मुझे बता दिया है। Oh what did he say? तो वो पूछते हैं कि उसने क्या कहा आपको? Only that you want me to think you have had a nervous breakdown. सिर्फ इतना ही कि वो कह रहा है कि आप बस समझ लीजिए कि हमको नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है। And say that you must go must go back to that school, और तुम इस उस स्कूल में वापस बिल्कुल मत जाओ। Oh dear, Albert face fell. तब वो अल्बर्ट का तो मुँह लटक गया सुनकर। He shouldn't have told you that. उसको ये सब आपको नहीं बताना चाहिए था। Why not, it's true then. क्यों नहीं बताना चाहिए, क्या ये सच है? Yes, that is the trouble. हाँ, यही प्रॉब्लम है। Now I will say there is nothing wrong with me. अब आप ये कहेंगे कि तुम तुमको तो कुछ तकलीफ ही नहीं है।
And you will tell me to go back to school और आप कहेंगे कि अब तुम school जाओ, तुम तो बिल्कुल ठीक ठाक हो, school जा सकते हो। Don't be sure of that said the doctor doctor ने कहा कि तुम पहले से कैसे श्योर हो सकते हो कि मैं तुमको क्या बोलूँगा? As a matter of fact I am pretty sure that you you are in a nervous state about that school सच्चाई तो ये है कि मैं बिल्कुल ही पक्का हो रहा हूँ कि तुम इस school में जाने से पहले नर्वस हो रहे हो। यानी कि अब तुम नहीं जाना चाहते, ज़बरदस्ती तुमको भेजा जा रहा है तो तुम नर्वस हो रहे हो। But I haven't told you anything about it Albert said लेकिन अल्बर्ट ने कहा कि मैंने तो आपको ऐसा कुछ नहीं बोला कि मैं school जाने से पहले नर्वस फील कर रहा हूँ। Wide eyed how can you know that अब आँखें एकदम खुली रह गई उनकी, कि आपको कैसे पता चला ये सब? Because you wouldn't have come to see me about this if you you hadn't been pretty close to nervous breakdown. देखिए, तुम मेरे से मिलने बिल्कुल ही नहीं आते अगर तुम तुम इस नर्वस ब्रेकडाउन के बिल्कुल करीब नहीं होते। यानी तुम नर्वस ब्रेकडाउन तुमको होने वाला है, इसलिए तुम मेरे पास आए हो। That is why now said the doctor briskly जल्दी से डॉक्टर साहब ने कहा if I certified that certify that you have nervous breakdown अगर मैं ये सर्टिफाई कर दूँ कि तुम, तुमको नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है and must stay away from school for a while what will you do अगर मैं तुमको कहूँ कि तुम school से थोड़ी दूर ही रहो कुछ समय तक तो तुम क्या कहोगे? क्या करोगे? I'll go to Italy said Albert to Milan where my parents are तो उसने कहा कि या तो मैं इटली चला जाऊँगा, मिलान, जहाँ उसके पेरेंट रह रहे हैं। And what will you do you do there तुम वहाँ क्या करोगे? I try to get into Italian college or institute मैं कोशिश करूँगा कि इटली के किसी कॉलेज या इंस्टीट्यूट में मेरा एडमिशन हो जाए। How can you about a diploma without a diploma लेकिन तुम ऐसा कैसे कर सकते हो बिना किसी डिप्लोमा के? I will ask my mathematics teacher to give me something about my work. मैं अपने मैथमेटिक्स टीचर को कहूँगा कि मेरे काम के बारे में वो कुछ लिख कर दे दें मुझे। And perhaps that will be enough और इतना काफ़ी होगा। I have learned all the maths they teach at school and bit more और मैं, मैंने तो सब मैथ्स जितना school में पढ़ाया गया था सब सीखा है और बल्कि ज़्यादा ही सीखा है। He added when Doctor Well looked doubtful जब डॉक्टर वेल को लगा कि बिना डिप्लोमा के दूसरे school में क्लास में कैसे एडमिशन होगा इसका, जब उनको शक हो रहा था, तब अल्बर्ट ने ये सब बात उनको बताई कि उसके मैथ्स टीचर उसको लिख के दे सकते हैं। Well it is up to you he said मतलब ये तो तुम्हारे ऊपर निर्भर करता है। I doubt if if it will come off मुझे तो शक है कि ये हो पाएगा ऐसा। But I can see you are you are nothing to do yourself or anyone else with much good by staying here और लेकिन मैं देख सकता हूँ कि तुम्हारे लिए ना यहाँ रहने में कोई भलाई है और किसी दूसरे की भी कोई भलाई नहीं है यहाँ तुम्हारे रहने रहने से। How long would you like me to say you should stay away from school अब तुम मुझे ये बताओ कि कितने समय तक तक तुम स्कूल से दूर रहना चाहते हो? Would six month will be all right क्या छः महीने काफ़ी होगा? सही रहेगा? That is very kind of you तो अल्बर्ट ने कहा कि ये तो आपकी बड़ी कृपा होगी, अगर ऐसा लिख दीजिएगा आपकी छः महीने तुमको स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं है। It's nothing I have only just stopped being a student myself मतलब ये तो कुछ नहीं है। मैं तो अभी बस स्टूडेंट लाइफ ख़त्म ही की है मैंने। अभी मैं डॉक्टर बना ही हूँ। अभी मैं जानता हूँ कि स्कूल स्टूडेंट लाइफ में क्या प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को होती है। So I know how you feel और मैं समझ सकता हूँ कि तुम कैसा अनुभव कर रहे होगे। Here you are Doctor Well handed him the certificate और ये दे ये लो। और डॉक्टर वेल ने उसको वो सर्टिफिकेट दे दिया and the best of luck और उनको बेस्ट ऑफ़ लक भी बोल दिया। How much उसने डॉक्टर साहब की फ़ीस पूछी कि भाई आप कितना पैसा मैं दूँ आपको? Nothing if you have anything to spare नहीं, कुछ देने की ज़रूरत नहीं। अगर तुम्हारे पास कुछ एक्स्ट्रा है पैसा invite Yuri to a meal तुम ऐसा करना, यूरी को भोजन पर आमंत्रित कर लेना, यानी यूरी के भोजन का खर्चा तुम उठा लेना एक एक टाइम का। He is good friend of mine वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है and yours too I think और मैं सोच, मुझे लगता है कि तुम्हारा भी बहुत अच्छा दोस्त है। Albert had no money to spare वैसे तो अल्बर्ट के पास कुछ भी पैसा नहीं था extra but he pretended he had लेकिन डॉक्टर साहब को दिखाया कि हाँ मेरे पास है। And took Yuri out to out to a supper और उसके बाद वो यूरी को लेकर भोजन के लिए गए भी। तो आगे की कहानी हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे Albert Einstein in school in school और फिर देखेंगे कि क्या होता है अल्बर्ट के साथ। ठीक है? वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you very much.